ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत और आपको बहुत आभार है। आप जो प्यार सपोर्ट आपके अपने चैनल को प्रदान कर रहे हैं, आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। किसी भी जातक का जब भाग्य बदलता है तो भाग्य बदलने से पहले उसे आठ संकेत मिलते हैं। वो आठ संकेत कौन से मिलते हैं या आज आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। बहुत सारे जातक अपने मन में ये प्रश्न करते रहते हैं, आप भी करते होंगे खुद से कि हमारा भाग्य साथ नहीं देता, हमारे भाग्य में तो कुछ अच्छा लिखा ही नहीं है, और भाग्य को लेकर अपने भाग्य को बार बार वो कोसते रहते हैं। तो अगर आपका भाग्य साथ नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना चाहिए यह भी हम इस वीडियो में बताएंगे। और भाग्य खुलने से पहले या भाग्य बदलने से पहले आठ जो संकेत मिलते हैं उन संकेतों के बारे में भी हम विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े। कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखे। अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप आएँ, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस शुल्क लागू है। दोस्तों, जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है। तो सबसे पहले हम आपको बताने वाले हैं कि भाग्य में एक सकारात्मक बदलाव आने से पहले किसी भी व्यक्ति को आठ संकेत मिलते हैं। सबसे पहला संकेत मिलता है कि अगर आपकी हथेली पर बार बार खुजाल आ रही है कुछ दिनों से, अगर आप पुरुष हैं तो सीधे हाथ तरफ, अगर आप महिला हैं तो उल्टे हाथ तरफ, अगर बार बार आपकी हथेली पर खुजाल आ रही है तो ये संकेत है भाग्य बदलने का। एक बार नहीं, कुछ दिनों से, कुछ सात दिनों से सतत खुजाल आने के संबंधित ये बातें को समझे आप। दूसरा है कि अगर किसी जातक के घर में उसे सपने में किसी जातक को सफ़ेद सांप दिखाई दे सपने में, या नाग देवता के दर्शन हो, तो यह भी भाग्य बदलने का एक बहुत बड़ा शुभ संकेत है। तीसरा संकेत है कि आपको अपने सपनों में अगर कोई पुरातन पुराना मंदिर नजर आए, जिस मंदिर में आप दर्शन कर रहे हो, पूजन कर रहे हो, कोई ज्योतिर्लिंग हो, कोई पुरातन मंदिर हो जिसके दर्शन कर रहे हो आप, वो किसी भी देवी देवताओं के हो, तो यह भी भाग्य बदलने का एक बहुत बड़ा सकारात्मक संकेत है। तीसरा संकेत है कि आपके जो प्रिय थे, जो इस दुनिया से जा गुजरे हैं, वो कोई भी हो सकते हैं, माता पिता हो सकते हैं, दादा दादी, कोई भी जिनसे आपका बहुत लगाव था, और अगर वो आपके सपने में आ रहे हैं तो यह भी एक सकारात्मक संकेत है कि आपके जीवन में एक सकारात्मक और बड़ा बदलाव होने वाला है। दोस्तों, पांचवा जो अगला संकेत है कि अगर आप अपने घर के आसपास या कहीं भी पीपल का वृक्ष लगाते हुए खुद को देख रहे हैं सपने में, या कोई भी पौधा पेड़ लगाते हुए खुद को सपने में देख रहे हैं, तो यह भी जीवन में एक सकारात्मक बदलाव का बहुत बड़ा संकेत है। दोस्तों, इस संकेत को भी आपको समझने की आवश्यकता है। अब जो संकेत मैंने आपके साथ साझा किया, क्या आपके साथ कभी ना कभी इसमें से कोई संकेत आपको मिले हैं? अगर मिले हैं तो ज़रूर आप बताइए। अब मान लीजिए आपका भाग्य आपका साथ कतई नहीं दे रहा है, बहुत मेहनत करते हैं, बहुत अच्छे काम करते हैं, लेकिन उसके बाद भी भाग्य साथ नहीं दे रहा है। ऐसी परिस्थितियों में आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहला काम आपको करना चाहिए, अपने घर के आसपास पीपल का वृक्ष अवश्य रूप से आपको रोपित करना चाहिए, उसकी सेवा करना चाहिए। जैसे हम एक बच्चे की सेवा करते हैं वैसे ही उसकी सेवा करके हमें जल देना चाहिए, उसे समय समय पर खाद दें, उसे तमाम चीज़ों से विशेष ख्याल उसका रखना चाहिए।
दूसरा ये करना है कि हमारे घर में, हमारी छत पर या उस भी लोकेशन जहाँ सूर्य का प्रकाश आ रहा है वहाँ खड़े होकर हनुमान चालीसा का पाठ करना है, चाहे वो छत हो या घर का आंगन हो, वहाँ से उसी लोकेशन से करना है दोस्तों। अगर नहीं है तो किसी मंदिर में जाकर यह प्रयोग आप कर सकते हैं, सूर्य के सामने खड़े होकर हनुमान चालीसा का पाठ करने से। इन दो प्रयोगों को आप करें, आपके भाग्य और किस्मत में जो काम आपके नहीं हो रहे वो भी होंगे और आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव जरूर आएगा। अगर ये वीडियो आपको कहीं भी कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन के ऊपर हमारे नंबर चल ही रहे, आप आएँ, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात करें, उसका फीस शुल्क लागू है, जो भी हमसे मदद होगी ज़रूर आपकी करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल।